एकाग्रता की ज़रूरत बचपन से ही हमारे साथ हो लेती है। बचपन से ही जिनके पास अधिक एकाग्रता होती है, वो बड़े होकर उतने ही सफल हो जाते हैं। इसलिए एकाग्रता के नियम को अगर बचपन में समझ लें तो फिर सफलता का जो नियम है वो हमसे कभी भी दूर नहीं जाएगा। क्योंकि जब हम बड़े होंगे तो हमें एकाग्रता की आवश्यकता पड़ती है। एकाग्रता में जो एक सबसे ख़ास बात है वो ये है कि एकाग्रता अपने साथ रिलैक्सेशन भी लेके आती है। अगर आप आराम से काम कर रहे हैं तो इसका मतलब आपके पास एकाग्रता नाम की शक्ति है, नहीं तो आप आराम से काम नहीं कर पाएंगे और फेल हो जाएंगे। फेल्योर का दुख आप समझते हैं अगर आपने जीवन में फेल्योर को झेला है, क्योंकि जब व्यक्ति फेल हो जाता है तो उसके आसपास वाले, उसके घर वाले तरह तरह के ताने देकर उसको डिप्रेशन की दुनिया में उतार देते हैं। जब व्यक्ति डिप्रेशन की दुनिया में जाता है, ना केवल उसका चेहरा ख़राब हो जाता है, बल्कि उसका करेक्टर, उसकी सोचें, ये सब कुछ ख़राब होने लगती हैं, क्योंकि सक्सेस का मज़ा उसने चखा नहीं होता। सक्सेस मिलती है एकाग्रता से। एकाग्रता को अगर समझ लिया तो फिर सक्सेस को मिलने में देर नहीं लगेगी और जीवन बड़े ही आराम से गुजरेगा, क्योंकि जैसे मैंने पहले बताया है कि एकाग्रता अपने साथ रिलैक्सेशन लेकर आती है। अब अगर बचपन से एकाग्रता को नहीं समझा है या बचपन में एकाग्रता नहीं मिली है तो बड़े होकर इसको किस तरीके से हासिल करें, इस पर सोचना बेहद ज़रूरी है। इस पे सोचने की बात जो है, इसके लिए हमें करना होगा ध्यान, क्योंकि ध्यान हमें एकाग्रता दे सकता है, क्योंकि एकाग्रता ध्यान की पहली सीढ़ी है। मैंने जैसे बताया कि एकाग्रता रिलैक्सेशन के साथ आती है और उसके बाद ध्यान भी लेकर आती है। जितना अधिक हमारे जीवन में ध्यान होगा, उतने अधिक हम अपने जीवन में सफल हो पाएंगे, उतने अधिक अपने जीवन को समझ भी पाएंगे, क्योंकि जीवन में सफल होने के साथ साथ जीवन को समझना बेहद ज़रूरी है। जितना अधिक हम जीवन को समझेंगे, उतना अधिक हम सक्सेसफुल होंगे। ध्यान हमें एकाग्रता सिखाता है, ध्यान हमें जीना सिखाता है। रोज़ाना कुछ ना कुछ देर ध्यान अवश्य करना चाहिए, यानी कि कुछ ना कुछ देर से हमें अपनी शुरुआत करनी चाहिए।